दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान की, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। इसका साइज़ है twenty four cross thirty six, चौबीस बाई छत्तीस फीट में ये पूरा मॉडल मैंने क्रिएट किया है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो लगातार हमें कमेंट कर रहे थे कि सर मुझे चौबीस बाई छत्तीस फीट में एक बेहतरीन सा घर चाहिए जिसमें Porch का डिज़ाइन भी हो और एक अलग लुक देखने को मिले। तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है, बहुत ही बेहतरीन सा मॉडल। और यहाँ पर मैंने कलर भी यूज किया है, हालांकि मैं ज़्यादातर कलर नहीं यूज करता हूँ, वाइट कलर के ही मॉडल क्रिएट करता हूँ, लेकिन इस मॉडल मैंने कलर यूज किया है। तो इसी को डिस्कस करेंगे, तो बने रहे इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पवन छाकड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल Small House Plan. अगर आपने अभी तक Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। Small House Plan पर आपको दोस्तों लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते हैं, लगातार मॉडर्न वीडियो मिलते हैं, इसलिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, जिससे आप जब भी घर बनवाएं तो आपको एक नया आइडिया, नया लुक देखने को मिल जाए। तो जो आज का प्लान है उसे मैं सबसे पहले जूम करके आपको दिखाता हूँ, जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू देखने को और मिल जाए। तो देखिए, जूम जब मैं करता हूँ तो ये आपका रेलिंग का डिज़ाइन की बात करें, पिलर्स की बात करें और जो फ्रंट टॉप का रेलिंग है उसकी बात करें, तो आपको देखिए कि बहुत ही नॉर्मल और बेहतरीन सा देखने को मिलेगा। और मैं आपसे और बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी टाइप का पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं, घर बनवाना चाहते हैं, तो मैंने एक पेड सर्विस इस्तेमाल स्टार्ट की है, जिसके तहत आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में है, व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें कांटेक्ट करें। मैं आपसे बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग ही हाउस क्रिएट करूँगा। लेकिन वहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस देना होता है, फिफ्टी बाद में, तो वो मेरी सर्विस पेड होगी, आप उसका विशेष ध्यान रखें। तो इस मॉडल की सबसे पहले अगर हम ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है। ये जो विंडो आप देख रहे थे राउंड कलर का, ये मैंने एक साथ दिया है, इसलिए आपको एक्स्ट्रा दिख रहा है, उससे आप अभी छोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये देखिए Porch आपका डिज़ाइन है, जो कि नॉर्मल सा Porch आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। और यहाँ से स्लोप है जहाँ से आप अंदर जाएंगे, और इसके बाद ये मेन डोर है, ये विंडो है, और ये आपके गेस्ट रूम मैंने क्रिएट किया है, जिसमें डोर मैंने अंदर से ही दिया है। साइड से आप स्टेयर्स भी दिया है, स्टेयर्स के माध्यम से भी आप अंदर जा सकते हैं। मेन डोर से जैसे अंदर जाते हैं तो आपको सबसे पहले स्टेयर्स मिल जाती है, इससे आप ऊपर जाएंगे और एक बड़ा सा एरिया, ओपन एरिया मिलता है, जिसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद साइड में देखिए दोनों बेडरूम, एक फ्रंट में bedroom as a guest room इस्तेमाल करना चाहें या बेडरूम इस्तेमाल करना चाहे, वो आप पर डिपेंड करता है। डोर अंदर से है, विंडो भी एक अंदर से मैंने दी है, और एक इस कॉर्नर पर भी आपको बेडरूम मिलता है। और इसके बाद इस कॉर्नर पर देखिएगा फ्रंट में आपका एक किचन एरिया है, और किचन के लिए मैंने डोर इधर से दिया है, फ्रंट से विंडो दिया है वेंटिलेशन के लिए, और इसके जस्ट पीछे लेट एंड बाथ बड़ा सा क्रिएट किया है, इसके लिए डोर आपका ये गैलरी टाइप का दिख रहा है, ये डोर है। और यहाँ से जाएंगे पीछे आपका जो पूरा एरिया है ये पूरा आपका लेट एंड बाथ के लिए मैंने असाइन किया है। तो पीछे लेट एंड बाथ, फिर आपका यहाँ पर एक किचन एरिया मिल जाता है, इसके बाद दो साइड में बेडरूम मिलते हैं, ये स्टेयर्स मिलता है, ये ओपन एरिया मिलता है, और आगे की बात करें आपको Porch मिल जाता है।
तो ये तो पूरी ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है और और सारी चीज़ें सेम है। देखिएगा दोनों बेडरूम वही है, किचन वही है, लेटरिन बाथ वही है, स्टेयर्स भी वही हैं। और ये इस ये जो मैंने पोस्ट डिज़ाइन किया था नीचे, वो आपका एक बालकनी यहाँ पर इस्तेमाल होगा। डोर से बाहर आएंगे एज अ बालकनी आप इसे इस्तेमाल कर पाएंगे। साइड की बात करें तो ये विंडो जो था इसे मैंने पूरा कंप्लीट कर दिया है। पहले रेक्टेंगुलर है, फिर राउंड कलर का है जो उसमें आर्क आपको जो दिख रहा है। तो ये और यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन भी मैंने थोड़ा डिफरेंट यूज किया है, टेक्सचर वगैरह यूज़ किया है, जिससे आपको घर को एक बेहतरीन सा लुक देखने को मिले। ये वाइट कलर का आप देख रहे हैं, ये तुम्हारा सेकेंड फ्लोर का पार्ट है, इसे आप इग्नोर करें। अभी सिर्फ आप इतना ही येलो कलर का जो दिख रहा है इसी को कंसीडर करें, ये सेकेंड फ्लोर का पार्ट है। तो ये पूरा ग्राउंड फ्लोर की ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर की बात हो गई। लास्ट फ्लोर की बात करें तो ये इसका लास्ट फ्लोर है। चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री, फ्रंट में बेहतरीन सा रेलिंग आपको देखने को मिल जाता है ये। और इस रेलिंग को थोड़ा सा स्टाइलिश बनाने के लिए मैंने ये जो आप देख रहे होंगे ये अंडा आकार का, ये देखिए, ये मैंने कुछ डिज़ाइनिंग के पर्पज़ से यूज़ की हैं चीज़ें, जिससे आपके घर को एक बेहतरीन सा लुक देखने को मिल जाए। तो ओवरऑल चौबीस बाई छत्तीस फीट में मॉडल क्रिएट होकर आ जाता है सेकेंड स्टोरी तक, जिसमें दो बेडरूम, लेट बाथ, किचन, स्टेयर्स वगैरह सब कुछ मिलता है, Porch भी मिलता है। तो मॉडल आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। इस अच्छा वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। किसी भी डाउट के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं या पूछ सकते हैं। अगर आप इसका कॉस्ट फाइंड आउट करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर पर जाएं, वहाँ पर Small House Plan एप्लीकेशन है हमारा, उसे सर्च करें, डाउनलोड करें। लोगो सेम है जैसा कि हमारा चैनल का लोगो है, तो आप उसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि किस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। वहाँ पर आपको पूरा ओवरऑल कॉस्ट बता दिया जाता है, ओवरऑल मटेरियल बता दिया जाता है कि आपको घर बनवाने में कॉस्ट और मटेरियल कितना लगने वाला है। तो इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। Thanks for watching.